दोस्तों, आज की सबसे बड़ी अपडेट भारत और फ्रांस की तरफ से निकल कर आ रही है। पिछले कल फ्रांस ने भारत को एक ऐसा ऑफर दिया है जिसे अगर भारत ने गलती से भी एक्सेप्ट कर लिया तो फिर इससे एयर डिफेंस की फील्ड में भारत को बैठे बिठाए काफी तगड़ा फायदा हो सकता है। दरअसल हुआ क्या है कि साल 2021 में भारत ने इंडियन नेवी के नए और इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत के ऊपर डिप्लॉय करने के लिए 26 फाइटर जेट का एक टेंडर निकाला था और इस टेंडर में रशिया, अमेरिका, फ्रांस और स्वीडन जैसे सभी देशों ने पार्टिसिपेट किया था। हालांकि इस टेंडर को 8 बिलियन डॉलर्स की बीडिंग के साथ फ्रांस की Dassault Aviation ने अपने राफेल एम फाइटर जेट के दम पर इस साल जून में ही अपने नाम कर लिया था और इस बात को अब तीन महीने से ज्यादा का समय बीत चुका है। खुद भारत के पीएम भी इसी बीच एक बार फ्रांस की विजिट पर होकर आ चुके हैं, लेकिन बावजूद इसके अभी तक Dassault Aviation को इंडियन डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से कोई भी ऑफिशियल ऑर्डर नहीं दिया गया और इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है Dassault Aviation के पास पहले से मौजूद लिमिट से ज्यादा ऑर्डर्स। असल में Dassault Aviation को पहले से एडवांस में यूएई ने 80, इंडोनेशिया ने 12, इजिप्ट ने 30 और कतर ने 55 राफेल के ऑर्डर दे रखे हैं और सऊदी अरब के साथ भी फ्रांस और Dassault Aviation की 100 से ऊपर राफेल की डील को लेकर बातचीत चल रही है और Dassault के पास इस वक्त सिर्फ पाँच से छह मैन्युफैक्चरिंग लाइन ही मौजूद है, जो कि एक साल में सिर्फ 30 से 40 एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चर करने में ही कैपेबल है। इस लिहाज से अगर देखें तो हमारा नंबर आते आते ना जाने कितने साल लग जाएंगे। इस वजह से हमने कोई भी ऑर्डर अभी तक प्लेस नहीं किया, लेकिन Dassault Aviation भारत के इस ऑर्डर को छोड़ने के मूड में बिल्कुल भी नहीं है। इसलिए पिछले कल उसने भारत को अपनी तरफ से एक ऐसा ऑफर दिया है जिससे भारत की सारी परेशानी एक झटके में खत्म हो जाएगी, जिससे रिलेटेड आर्टिकल आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसके अकॉर्डिंग Dassault Aviation ने भारत को ये ऑफर दिया है कि भारत अगर Dassault को राफेल का ऑर्डर देता है तो इसके लिए Dassault Aviation अपनी तरफ से भारत में राफेल की एक एक्स्ट्रा assembly line भी सेटअप करने के लिए तैयार है। रिपोर्ट्स की माने तो ये एक तरह का joint venture होगा जिसमें भारत की Reliance Company के साथ नागपुर के MIHAN SEZ Economic Zone में सेटअप किया जाएगा, जिसके लिए लगभग 3000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट Dassault भारत में करेगी। इंडियन नेवी की डील के फाइनल होते ही अगले छह महीने के अंदर ये assembly line पूरी तरह से सेटअप हो जाएगी और इसमें मैन्युफैक्चरिंग का काम छह महीनों के अंदर शुरू हो जाएगा और साल 2027 या फिर 2028 से इस assembly line को ऑपरेशनल करके भारत को राफेल की डिलीवरी करना भी शुरू कर दिया जाएगा। एक एस्टिमेट के अकॉर्डिंग इस assembly line की पर ईयर प्रोडक्शन कैपेसिटी 24 यूनिट की होगी, यानी कि इस assembly line के जरिए भारत को हर साल 24 मेड इन India Rafale मिलने शुरू हो जाएंगे और मेड इन India होने की वजह से इस एयरक्राफ्ट की पर यूनिट कॉस्ट भारत को मात्र हजार करोड़ रुपए पड़ेगी। कई एक्सपर्ट्स का कहना है कि यह Dassault Aviation का एक स्ट्रेटेजिक मूव है, क्योंकि आने वाले कुछ ही महीनों में भारत सरकार की तरफ से इंडियन एयरफोर्स के लिए भी 114 फाइटर जेट का एक टेंडर आउट होने वाला है, जिस वजह से Assembly line भारत में सेटअप करने से Dassault को बीडिंग करने में काफी आसानी होगी। इतना ही नहीं, इस assembly line के लगने के बाद भारत दुनिया का पहला वो देश बन जाएगा जहां पर Dassault की assembly line होगी और भारत बिना किसी और OEM कंपनी के सेटअप करे 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चर करेगा। इसके अलावा इसमें हमें एक फायदा ये भी मिलेगा कि आने वाले टाइम में फ्रांस भारत से जो भी एयरक्राफ्ट दूसरे देशों को एक्सपोर्ट करेगा उससे भी भारत joint venture और एक्सपोर्ट टैक्स के नाम पर अच्छी खासी कमाई कर पाएगा। यानी कि राफेल की assembly line का फायदा हर तरह से भारत के फेवर में होगा। खैर, आपको क्या लगता है, क्या भारत की Dassault कंपनी के इस ऑफर को भारत को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले Asv Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।